हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल BLR Gemologist में। आज हम आपको इस वीडियो में फ़िरोज़े का Burningtest करेंगे। देखो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ़िरोज़ा हैं। ये जो है फ़िरोज़ा भट्टी का फ़िरोज़ा जो पाउडर में बनाया जाता है वो फ़िरोज़ा है। ये 50% नेचुरल होता है और 50% मिक्सचर होता है। ये एक टाइप हो गया। और दूसरा जो है Synthetic Feroza, lab test report भी है हमारे पास। ये Synthetic Feroza भी पीछे इसको गम लगाया गया है, ये Synthetic Feroza. और तीसरा जो है Iraniferoza. ये तीनों को Burningtest करके हम आपको बताएंगे कि इसका रिजल्ट क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट हम जो भट्टी का फ़िरोज़ा है पाउडर वाला जो मैंने बताया था, 50% नेचुरल होता है, 50% मिक्सचर होता है, उसको Burningtest करेंगे। अब देखिए इसका Burningtest स्टार्ट हो गया है। जैसे ये बर्न कर रहे हैं उसको ब्लैक हो रहा है थोड़ा थोड़ा। देखिए सडनली एक बर्स्ट हुआ है, मतलब ये जो भट्टी का है पाउडर वाला वो बर्स्ट हो जाता है।
अभी सेकेंड जो हम टेस्ट करने वाले हैं वो आके Synthetic Feroza है, मतलब पीछे जो लॉक लगाया गया है गम, वो आके Synthetic Feroza है। तो देखिए आप जैसे बर्न कर रहे हैं ये ब्लैक होते जा रहा है और जो पीछे जो गम लगाया है उसको गर्म कर रहे हैं तो ये गिर रहा है। जो लॉक लगाया है गम वो एकदम गिर रहा है। देखिए एकदम पीछे से और पूरा गम निकल गया है तो पूरा काला हो गया है। अभी हम इसको वाटर में डाल के बताएंगे कि इसका जो गम निकलने के बाद कैसे लग रहा है। अभी इसको हम डायरेक्टली वाटर में क्लीन करेंगे। अब देखिए उसका जो गम है वो निकल रहा है।
जैसे ही Synthetic Feroza को वाटर में वॉश करके क्लीन करते हैं, देखिए इसको एकदम ब्लू कलर से ग्रीन हो गया। इसको जो कलर चढ़ाया गया वो भी निकल गया है और क्रैक भी आया है थोड़े, और पीछे जो गम लगा है वो निकल के एकदम काला हो गया है। जैसे
जैसे आप सबको पता है मैं एक जेमस्टोन होलसेलर हूँ। हमारा Iraniferoza स्पेशलिटी है, तो हमारे पास Iraniferoza के सभी साइजेस 5 कैरेट से 100 कैरेट तक सभी साइजेस आपको मिल जाएंगे टॉप क्वालिटी में। अगर आपको बाई करना है तो हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन में है, उधर से कांटेक्ट कीजिए। All over India delivery Available है और COD ऑप्शन भी Available है, उसके थोड़े टर्म्स एंड कंडीशन है। अभी लास्ट में हम Iraniferoza को टेस्ट करके दिखाएंगे। आप देखिए जो Iraniferoza का पीस है वो मैं बर्न करके दिखा रहा हूँ। आ, मैंने भट्टी का फ़िरोज़ा जो पाउडर का है वो और Synthetic Feroza को दोनों को टेस्ट करके बताया था।
तो उसका एक एक पीस टेस्ट किया था। ईरानी फ़िरोज़ा का मैं दो पीस आपको टेस्ट करके बताऊंगा, क्योंकि ये बहुत एक्सपेंसिव आता है और आपका पैसा भी वेस्ट नहीं होना है। आप इधर वीडियो देख लीजिए, इसका रिज़ल्ट क्या आता है। देखिए जैसे बर्न करें एकदम काला हो रहा है, फुट फूटेगा नहीं और कुछ होगा नहीं इस पर, क्रैक भी कुछ नहीं आएगा, लेकिन काला हो रहा है। देखिए इसको क्लीन कर रहा हूँ अभी, जैसे ही क्लीन करके इसको वाटर से क्लीन करके पोंछ रहे हैं, फिर भी इसको जो ऊपर है काला हट, वो काला हट नहीं जा रहा है। तो देखिए आपको मैं एक पीस बता रहा हूँ क्लीन करके। देखिए ऊपर का जो सिल्वर है वो आ रहा है, लेकिन जो ब्लू कलर का जो था वो जा नहीं रहा।
अभी हम जो है ईरानी फ़िरोज़े का दूसरा पीस टेस्ट करके बता रहे हैं। आपने पहला पीस का तो रिज़ल्ट देख लिया है, उसमें क्रैक कुछ नहीं आया है, लेकिन काला हो गया है। अब हम दूसरा पीस भी आपको टेस्ट करके बता रहे हैं। आप देखिए इसका बर्निंग हो रहा है, लेकिन सिर्फ काला हो रहा है, लेकिन क्रैक कुछ भी हो नहीं रहा है जैसे फर्स्ट पीस को हुआ था। देखिए अभी इसको एकदम टू इंटू टू स्पीड में करके वीडियो दिखा रहा हूँ, तो आपका टाइम बचेगा इसलिए। देखिए सेकेंड पीस को भी हम क्लीन करके जो बताएंगे उसका रिज़ल्ट भी आप देख सकते हैं। अभी जो आप देख रहे हैं चारों पीस का रिज़ल्ट है, जो हमने जो चारों पीस को टेस्ट किया है उसका रिज़ल्ट है। फर्स्ट पीस जो हमने किया था पाउडर वाला भट्टी वाला, आप देख सकते हैं उसका रिज़ल्ट। सेकंड पीस का रिज़ल्ट देख सकते हैं सिंथेटिक वाले का, पीछे का गम बनवा है, कलर चले गया है। तीसरा और चौथा पीस जो है वो ईरानी फ़िरोज़ा है। देखिए ब्लैक हुआ है ईरानी फ़िरोज़ा, लेकिन कुछ क्रैक या कुछ नहीं आया है। उसका पायरेट जो सिल्वर है ऊपर वो भी दिखाई दे रहा है आपको। एकदम आ, सब अच्छा है, लेकिन जो है ब्लैक हो गया है। आप कहीं भी मार्केट में लेने जाएंगे तो ईरानी फ़िरोज़ा कंपैरेटिवली दूसरे फ़िरोज़न से एक्सपेंसिव आता है, तो आप इसको बर्न करके अपना पैसा वेस्ट मत करिए। इंस्टेड ऑफ that आप कहीं आसपास लैब लैब में टेस्ट करवा लीजिए। लैब में टेस्ट करवा देंगे तो वो टेस्ट करके बता देंगे ये नेचुरल है या नहीं है। आप आपको ईरानी फ़िरोज़ा के दो पीसेस इसलिए मैं टेस्ट करके बताया, दूसरों के एक एक पीस क्या है, लेकिन ईरानी फ़िरोज़ा के दो पीस क्या है, क्योंकि आपका पैसा वेस्ट नहीं होना। आप कहीं भी लैब में करवा देंगे तो लैब टेस्ट, तो आपको पता चल जाएगा ये नेचुरल है या नहीं है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.